हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का फैब इंग्लिश पर। मैं हूं Bhumika Chauhan और आज आपके सामने मैं वीडियो लेकर आई हूं नैरेशन का। ये एक वीडियो के अंदर मैं आपको कंप्लीट नैरेशन के रूल्स जो आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा काम आने वाले हैं, मैं आज की इस केवल एक वीडियो में करवा दूंगी। आपको बहुत सारी वीडियोस देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके बाद क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी हम साथ-साथ करेंगे और सारे rules, imperative sentences, interrogative, assertive, हर तरीके के सेंटेंसेस के जो रूल्स होते हैं नैरेशन के अंदर, वो आज हम सभी क्लियर कर लेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। नैरेशन जो है, इसको आपने, अ, नाम सुना होगा direct speech, indirect speech, right? Direct और इनडायरेक्ट नाम से भी आपने काफी ज्यादा इसको सुना होगा। सो, होता क्या है, देखो, एक होता है direct speech और एक होता है indirect speech. कुछ एग्जाम्पल से ही समझते हैं स्टार्टिंग में, है ना। एक यहां पर आपको लिखा हुआ है Ram said I can speak English fluently. ये एक सेंटेंस था, ठीक है। क्या? राम सेड, राम ने कहा। अब जो भी बात इन्वर्टेड कॉमास के अंदर होती है ना बच्चों, जो भी बात इन्वर्टेड कॉमास के अंदर कही जाती है उसका मतलब होता है कि किसी इंसान के जो भी शब्द थे, जो भी बात उसने कही, हमने वो चीज एज इट इज बता दी, ज्यों की त्यों बता दी। जैसे राम ने जो बात कही वो एज इट इज यही शब्द थे कि I can speak English fluently, कि भाई मैं जो है अंग्रेजी काफी फर्राटेदार बोल लेता हूं या बोल सकता हूं। अब अगर यही बात आपको किसी और को बतानी हो तो हमेशा आपके शब्द बदल जाएंगे। बदलेंगे या नहीं बदलेंगे? आप कैसे बताएंगे? राम सेड that, Ram ने कहा कि he could speak English fluently, कि भाई वो जो है इंग्लिश जो है काफी फर्राटेदार बोल सकता है। आपने देखा कि यहां पर कैन जो था वो कुड में हो गया। ऐसा क्यों? क्योंकि आप जब किसी को कोई बात किसी की कही हुई बताएंगे तो वो बात पास्ट में चली जाएगी। जाएगी या नहीं जाएगी? राइट? क्योंकि उसने वो बात तो पास्ट में ही कही होगी, राइट? और फिर आप बाद में किसी और को बता रहे हैं। तो direct speech और indirect speech का मतलब ये होता है, direct speech होता है जब आप किसी के द्वारा कही गई बात को ज्यों का त्यों बता रहे हो, और indirect speech होता है जब आप उन्हें अपने शब्दों में बता रहे हो, ठीक है। और उस समय जब आप उन्हें अपने शब्दों में बता रहे होते हो तो वो जो एक्शन होता है वो पास्ट में जा चुका होता है। अब कैसे इनको चेंज करते हैं, फॉर्मूलाज क्या होते हैं, उसके बारे में हम आज की क्लास के अंदर बात करेंगे, ठीक है। सो, uh, अब obviously Ram said I can speak English fluently, Ram said that he could speak English fluently. हमें सीखना क्या है? हमें यही सीखना है कि आखिरकार ये सेंटेंस ऐसा क्यों बना, यहाँ पर दैट क्यों आया, यहाँ पर कुड क्यों आया, इन्वर्टेड कॉमास कहाँ चले गए, इन्हीं के बारे में हम जानेंगे। तो ये तो आपको समझ में आ गया होगा कि direct speech और indirect speech आखिरकार क्या होता है। अब बढ़ जाते हैं हम आगे। चलिए, he said I am not sure, he said that he was not sure, she said I am writing a letter, उसने कहा वो एक पत्र लिख रही है। She said that she was writing a letter, उसने कहा कि, उसने कहा था कि वो एक पत्र लिख रही थी, राइट right? चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको direct speech के बारे में कंप्लीट जानकारी देना चाहूंगी। direct speech के अंदर जो भी चीजें होती हैं उन्हें क्या-क्या बोला जाता है, और ये ना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ये इंपॉर्टेंट क्यों है? हर एक चीज का एक नाम दिया है, जैसे reporting speech, reported speech, reporting verb, इस तरीके के नाम दिए हुए हैं और वो बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखने, क्योंकि आगे जो हम रूल्स पढ़ेंगे ना बेटा, वो इसी के अकॉर्डिंग पढ़ेंगे। तो आगे जब भी मैं रिपोर्टिंग वर्ब, रिपोर्टिंग स्पीच या रिपोर्टेड स्पीच बोलूंगी तो आपको पता चल जाएगा कि मैम सेंटेंस के किस पोर्शन की बात कर रही है, ठीक है। चलिए, सो ये वाला ही सेंटेंस हम ले लेते हैं। सबसे पहले Ram said, Ram said I can speak English fluently. Ram ने कहा कि मैं अंग्रेजी फ्लुएंटली बोल सकता हूं। यहां पर अब इसको हम दो पार्ट्स में बांट लेते हैं। एक पार्ट तो इन्वर्टेड कॉमास के पहले वाला पार्ट, बहुत ध्यान से देखना, और दूसरा पार्ट इन्वर्टेड कॉमास के अंदर वाला पार्ट। तो ये पार्ट वन हमने नाम दे दिया, ये पार्ट टू मैंने आपको अभी बता दिया। ये बात हम अभी direct speech की कर रहे हैं, ठीक है। अब राम यहां पर कौन है? स्पीकर है, ठीक है। हमारा सब्जेक्ट भी है और हमारा स्पीकर भी है, राइट। राम हमारा स्पीकर हो गया, ये हमें पता चल गया। उसके बाद नेक्स्ट आता है रिपोर्टिंग स्पीच। रिपोर्टिंग स्पीच क्या होता है? इन्वर्टेड कॉमास के बाहर वाला जो हिस्सा होता है वो रिपोर्टिंग स्पीच कहलाता है। इन्वर्टेड कॉमास के बाहर वाला जो हिस्सा है वो क्या कहलाएगा? रिपोर्टिंग स्पीच कहलाएगा। ध्यान से सुनना, ठीक है। रिपोर्टिंग स्पीच कहलाएगा इन्वर्टेड कॉमास के बाहर, इन्वर्टेड कॉमास के बाहर, ठीक है, ये कहलाता है रिपोर्टिंग स्पीच। अब राम क्या है? रिपोर्टर है। राम क्या है? रिपोर्टर है। Ram said I can speak English fluently, वो रिपोर्टर है, ठीक है, वो बात बता रहा है, उसने कही है बात। रिपोर्टिंग वर्ब क्या है? सेड। सेड क्या है यहां पर? अभी हम किसकी बात कर रहे हैं? इन्वर्टेड कॉमास के बाहर वाले पोर्शन की। राम क्या हुआ? राम क्या हुआ? रिपोर्टर हुआ, और सेड रिपोर्टिंग वर्ब हुआ, ठीक है। बाहर वाला हिस्सा पूरा क्या कहला रहा है? Reporting speech. Reporting speech के अंदर ये जो चीज थी ये क्या हो गई? रिपोर्टिंग वर्ब, और ये कौन हो गया? रिपोर्टर। ओके, अब बात करते हैं रिपोर्टेड स्पीच की कि आखिरकार रिपोर्टेड स्पीच क्या होती है। इन्वर्टेड कॉमास के अंदर वाला जो पोर्शन होता है, I can speak English fluently, reported speech है। क्या है? रिपोर्टेड स्पीच है, क्योंकि ये बात कही गई है, जो बात कही गई हो इन्वर्टेड कॉमास में वो रिपोर्टेड स्पीच है। Inside inverted commas reported speech, outside inverted commas reporting speech. हर एक चीज मैंने यहां स्लाइड में आप लोगों के लिए लिखी हुई है। इन स्लाइड्स को, इनका पीडीएफ जो है मैं आप लोगों को मेरे Telegram Bhumika Chauhan पर शेयर करूंगी, वहां से आप इन्हें अपने पास रख सकते हैं एंड then आप अपने खुद के नोट्स बना सकते हैं। And that is the reason कि मैंने स्लाइड्स में एक एक चीज मेंशन की है, ताकि आप बाद में पीडीएफ के थ्रू भी अगर अपना रिवीजन करो तो आपको सारी चीजें क्लियर हो जाए, ठीक है। सो अभी हमने क्या देखा, हमने बात की direct speech की, उसमें दो पार्ट्स देखे। एक था हमारा रिपोर्टिंग स्पीच जो था इन्वर्टेड कॉमास के बाहर वाला पार्ट, दूसरा था हमारा रिपोर्टेड स्पीच जो था इन्वर्टेड कॉमास के अंदर वाला पार्ट। अब जो रिपोर्टिंग स्पीच था, मतलब बाहर वाला पार्ट था, इसमें जो ये सेड है ये क्या है? रिपोर्टिंग वर्ब है, रिपोर्टिंग वर्ब है। मैं इस चीज पर इतना दबाव देके इसलिए आपको बता रही हूं क्योंकि आगे इन्हीं से रिलेटेड चीजें आपको अभी जाननी है, रूल्स जानने हैं, ठीक है। और राम क्या था हमारा? रिपोर्टर। यहां तक हमें क्लियर हो गया, हो गया क्लियर, बहुत बढ़िया। अब रिपोर्टिंग स्पीच जो होती है, रिपोर्टिंग स्पीच जो होती है मतलब इन्वर्टेड कॉमास के बाहर वाला जो हिस्सा होता है, हम जब भी direct speech से indirect speech के अंदर बदलते हैं, जैसे यहां पर हमारा था Ram said I can speak English fluently, Ram ने क्या कहा? मैं इंग्लिश फ्लुएंटली बोल सकता हूं। तो इसको हमने चेंज करके क्या बनाया था? राम सेड that. अब यहां पर जो ये सेड था वो यहां पर सेड ही रहा, लेकिन बहुत सी बार आपको अलग-अलग रिपोर्टिंग वर्ब्स भी देखने के लिए मिलेंगे। तो सबसे पहले जब भी हमें direct speech से indirect speech में बदलना है तो हम रिपोर्टिंग वर्ब्स को कैसे बदलते हैं वो जानेंगे। ठीक है, चलो स्टार्टिंग किससे कर रहे हैं? रिपोर्टिंग वर्ब से। आइए, so changes in reporting verb क्या होते हैं? सेड, सेज और से। अगर ये तीनों आ रहे हैं, अगर ये तीनों आ रहे हैं आपके रिपोर्टिंग वर्ब में, तो उनके अंदर कोई भी चेंज नहीं होता। मतलब सेड सेड ही रहेगा, सेज सेज ही रहेगा और से से ही रहेगा। क्लियर है? ये एज it is रहते हैं। लेकिन अगर आता है से टू या फिर सेज टू या फिर सेड टू, जब टू लगा दिया मतलब इसके बाद कोई ना कोई ऑब्जेक्ट तो जरूर आएगा। ठीक है, प्रेपोजिशन है ये, टू क्या है? एक प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन के बाद एक ऑब्जेक्ट आता है, राइट, जिसके बारे में वो बता रहा होता है। तो जब भी से टू, सेज टू या सेड टू आएगा, इस केस में आप से टू को चेंज करेंगे टेल में, आप सेज टू को चेंज करेंगे टेल्स में, और आप सेड टू को चेंज करेंगे टोल्ड में। क्लियर? ये बात समझ में आ गई। सो सेड, सेज और से में कोई भी चेंज नहीं आता। से टू, सेज और सेड टू, टेल, टेल्स या फिर टोल्ड में चेंज होते हैं। And will say, will say रहता है, will say to will tell में बदल जाता है, क्योंकि यहां पर से था ना, that's why will say किस में बदला? Will say में। एंड will say to किस में बदला? Will tell में। ओके, ये चीजें आपको याद रखनी होंगी। एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस और हमारे नैरेशन, ये दो टॉपिक्स ऐसे हैं, प्लस प्रेपोजिशन भी। इनमें रूल्स का याद रखना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर हमें रूल्स सारे पता होंगे, सबके सब याद होंगे, तो हम काफी आसानी से कोई भी सेंटेंस को एक्टिव से पैसिव में या फिर डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज कर पाएंगे। ठीक है, सो इंग्लिश में काफी सारे रूल्स हैं और काफी सारे एक्सेप्शंस भी हैं। इस वीडियो के एंड में मैं आपको डायरेक्ट indirect speech में जो भी एक्सेप्शंस होते हैं वो बताऊंगी। ठीक है, तो जरूर जुड़े रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो के एंड तक। काफी सारी नई चीजें, अच्छी चीजें आपको वीडियो के दौरान पता चलेंगी। ठीक है, अब हम पहला चेंज हमने क्या देखा? पहला चेंज हमने देखा कि हम रिपोर्टिंग वर्ब को कैसे बदलते हैं, वो मैंने आपको टेबल में दिखाया। अब हम देखते हैं जो कॉमास लगे होते हैं वो कैसे बदलते हैं। ठीक है, जैसे उसने कहा he said I am not sure, he said I am not sure. यहां पर आप देख सकते हो कि कॉमास लगे हुए हैं, है ना। जब हम इसको indirect speech में चेंज करेंगे तो हम इन सभी कॉमास को हटा देंगे, ये वाला भी और ये वाला भी, हम इन सभी कॉमास को हटा देंगे। हमारा सेंटेंस बन जाता है he said that he was not sure. तो हमने क्या किया, हमने इन्वर्टेड कॉमास को हटाकर और कॉमा को हटाकर that put किया। ठीक है, हर जगह जरूरी नहीं है कि केवल that ही लगेगा, बहुत सी जगह आप देखेंगे कि इफ और वेदर का यूज भी होगा। वो कहां पर होगा वो आगे आने वाली वीडियो में पता चलेगा। आगे आने वाली वीडियो में मतलब इसी वीडियो के दौरान आगे पता चलेगा। अभी आप केवल दैट पर फोकस कीजिए, ठीक है। सो कॉमास और इन्वर्टेड कॉमास को हटाकर हम क्या पुट करते हैं, that put करते हैं। ये बात क्लियर हो गई। तो पहली चीज हमें पता चल गई इसको कैसे बदलते हैं। फिर हमें पता चल गया कि कॉमास और इन्वर्टेड कॉमास को हटाकर दैट लगता है। दो चीजें हमें पता चल गई, दो रूल हमारे सामने आ गए। अब बात आती है तीसरे और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रूल की, और वो रूल है सन रूल। आखिरकार ये सन रूल है क्या? मेरी बात को ध्यान से सुनना। एक सेंटेंस यहां पर लिखा है, she said I am writing a letter, right. इसके अंदर अब देखो शी क्या है हमारी, रिपोर्टर है, ठीक है। सेड क्या है हमारा, रिपोर्टिंग वर्ब है, राइट। और ये इन्वर्टेड कॉमास के अंदर वाला पार्ट हमारा क्या है, रिपोर्टेड स्पीच है, रिपोर्टेड स्पीच है। हमने ये जान लिया कि सेड को कैसे बदलते हैं। सेड आ रहा है तो वहां पर भी सेड आएगा, आ गया। फिर हमने जाना कॉमास और इन्वर्टेड कॉमास को हटाकर दैट लगता है, हमने यहां पर दैट लगा दिया कॉमास और इन्वर्टेड कॉमास को हटाकर। लेकिन आप यहां देख सकते हो कि आई लिखा हुआ है और आप यहां देख सकते हो कि शी लिखा हुआ है। यही चेंज कैसे करना है, इस सन रूल के अकॉर्डिंग करना है कि जो प्रोनाउन होगा रिपोर्टेड स्पीच का वो कैसे बदलेगा, ठीक है। सन रूल सबसे पहली बात क्या है, सन रूल में एस आता है सब्जेक्ट के लिए, ओ आता है ऑब्जेक्ट के लिए और हमारा एन आता है नो चेंज के लिए।
ठीक है, वन आता है फर्स्ट पर्सन, टू आता है सेकंड पर्सन और थ्री आता है थर्ड पर्सन के लिए। ठीक है, अब ध्यान से सुनना, अगर हमारा रिपोर्टेड स्पीच में जो सब्जेक्ट दिया हुआ है वो क्या है, फर्स्ट पर्सन है, फर्स्ट पर्सन है, तो वो रिपोर्टिंग वर्ब के, रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग बदलेगा। आई बात समझ में? वापस से सुनो, बिल्कुल वापस से सुनना, मैंने यहां सब कुछ लिखा है। She said I am writing a letter. अब हमें जानना है यार ये आई जो है यहां आके शी में क्यों बदल गया, क्यों बदला? सन रूल के अकॉर्डिंग बदला। देखो, अगर आपका रिपोर्टिंग वर्ब जो है और आपका जो रिपोर्टेड स्पीच है, ये पूरा आपका रिपोर्टेड स्पीच है, ये पूरा आपका रिपोर्टिंग वर्ब और रिपोर्टर है, है बिल्कुल बढ़िया। अब ये जो रिपोर्टेड स्पीच है इसका सब्जेक्ट क्या है? आई। इसका सब्जेक्ट क्या है? आई। तो रिपोर्टेड स्पीच के सब्जेक्ट अगर फर्स्ट पर्सन है तो वो रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग बदलेगा। अगर रिपोर्टेड स्पीच का सब्जेक्ट सेकंड पर्सन है, सेकंड वाले सेंटेंस में देखो सेकंड पर्सन है, तो वो रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट की तरह बदलेगा। टू पे ऑब्जेक्ट लिखा है ना, सेकंड पर्सन है तो रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट की तरह बदलेगा। और अगर वो थर्ड पर्सन है, जैसे ही लिखा हुआ है, रिपोर्टेड स्पीच का सब्जेक्ट अगर थर्ड पर्सन है तो भाई थर्ड पर्सन में कोई बदलाव नहीं आता। ये बात बहुत ज्यादा जरूरी है समझ में आनी, यहां पर बच्चे अक्सर गलती कर देते हैं। ठीक है, चलो, सो जैसे she said I am writing a letter, उसने कहा मैं एक पत्र लिख रही हूं। She as it is आया, सेड, सेड जो है वो सेड में ही रहता है, that commas और इन्वर्टेड कॉमास को हटाकर हमने दैट लगाया। अब यहां पर शी क्यों आया? देखो, क्योंकि यहां पर आई था। आई क्या है? First person. आई और वी किसमें आते हैं? फर्स्ट पर्सन में। फर्स्ट पर्सन रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। रिपोर्टिंग वर्ब क्या है? सेड। इसका सब्जेक्ट क्या है? शी।
तो शी के अकॉर्डिंग बदलेगा। तो यहाँ पर जब ये सब्जेक्टिव केस में आ रहा है तो ये she she ही रहेगा। She said that she was writing a letter, उसने कहा कि वो एक पत्र लिख रही थी। अब यहाँ पर एम राइटिंग वॉज राइटिंग में क्यों बदला, ये अभी हम आगे टेंसेस कैसे बदलते हैं उसके दौरान पढ़ेंगे। तीन चीजें क्लियर हो गई। सबसे पहली चीज direct speech में एक हमारा रिपोर्टिंग स्पीच, एक हमारा रिपोर्टेड स्पीच हो गया। रिपोर्टिंग स्पीच के अंदर एक रिपोर्टर है और रिपोर्टेड रिपोर्टिंग वर्ब है। दूसरा हमारा रिपोर्टेड स्पीच है जो इन्वर्टेड कॉमास में बंद है। अब हमने सबसे पहली चीज देखी कि यार सेड, ये जो रिपोर्टिंग वर्ब है ये कैसे बदलता है, है ना, और कौन-कौन से हैं जो बदलते हैं और कौन-कौन से हैं जो नहीं बदलते। ठीक है, ये चीज हमने देखी। उसके बाद अगली चीज हमने क्या देखी कि कॉमास और इन्वर्टेड कॉमास को हटाकर हम दैट लगा देते हैं, ये भी क्लियर हुआ। तीसरी चीज हमने क्या देखी, तीसरी चीज हमने देखी कि कैसे हम जो प्रोनाउन है रिपोर्टेड स्पीच का वो चेंज करेंगे, तो वो हम सन रूल के अकॉर्डिंग चेंज करेंगे। अगर आपका रिपोर्टेड स्पीच का प्रोनाउन फर्स्ट पर्सन है तो वो रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग बदलेगा। इसीलिए मैंने आपको स्टार्टिंग में रिपोर्टिंग वर्ब, रिपोर्टेड स्पीच ये सब बताया था। अगर वो सेकंड पर्सन है तो वो रिपोर्टिंग वर्ब के, देखो सेज टू मी लिखा है, ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग बदलेगा। रिपोर्टिंग वर्ब का ऑब्जेक्ट क्या है, he says to me, me object है, इसके अकॉर्डिंग बदलेगा। अब ये जब यहां पर सब्जेक्टिव केस में आएगा तो ये आई बन जाएगा, है ना, मी जो है वो आई में बदल जाएगा। He says to me you have done your work. See यहां लिखा है सेज टू मी, क्या बदल जाएगा, सेज टू किस में बदल जाएगा, टेल्स में बदल जाएगा। He tells me, inverted commas हटाकर हमने दैट लगा दिया। He tells me that I, I यहां पर क्यों आया, क्योंकि वहां पर मी था। हमारा यहां पर रिपोर्टेड स्पीच का सब्जेक्ट you है, you second person होता है और सेकंड पर्सन जो होता है वो रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग बदलता है। ऑब्जेक्ट क्या है, मी है। I hope this is clear, right? Next one, she says he doesn't work hard. She says he doesn't work hard. हमारा रिपोर्टेड स्पीच का सब्जेक्ट क्या है, ही है। ही क्या होता है, थर्ड पर्सन। That means इसके अंदर कोई चेंज नहीं आएगा। She says that he doesn't work hard. She says that he doesn't work hard. I hope यहां तक आप लोगों को ये सभी चीजें जो हैं वो क्लियर हो गई होंगी, राइट? चलिए अब बढ़ जाते हैं आगे, राइट right. यहां पर जो भी प्रोनाउंस होते हैं वो कैसे बदलते हैं, ठीक है। Nominative case I, we, you, he, she, they. Possessive case my, our, yours, his, her, their. Objective case me, us, you, him, her, them. देखिए नॉमिनेटिव केस में अगर आई है वो पोजेसिव में जाएगा तो माई बन जाएगा, अगर वो ऑब्जेक्टिव में जाएगा तो वो मी बन जाएगा। जैसे यहां पर हमारा ये मी में था, जब ये सब्जेक्टिव केस में आया तो आई बन गया। तो यहां पर यही बताया हुआ है, नॉमिनेटिव केस मतलब कि जो सब्जेक्टिव केस है, ठीक है, जो सब्जेक्ट की तरह आ रहा है। अगर आई सब्जेक्ट की तरह है और उसको वहां जाकर ऑब्जेक्ट की तरह बनना है तो वो मी की तरह जाएगा। अगर वो पोजेसिव केस में है, मतलब जब भी आपको कोई चीज इसका पोजेशन बताना है कि ये चीज किससे बिलोंग करती है, ठीक है, तो आप उस आई को माई में बदल दोगे। और अगर रिफ्लेक्सिव दिखाना है तो आप my self में चेंज कर दोगे। क्लियर? वैसे ही वी जो है वो आवर में पोजेसिव केस, ऑब्जेक्टिव में वो अस में बदल जाता है और रिफ्लेक्सिव में वो आवर सेल्व्स में। यू जो है वो योर्स पोजेसिव में, ऑब्जेक्टिव में यू जो है वो यू ही रहता है एंड योरसेल्फ में। ही जो है वो हिज में possessive case, objective case him and reflexive case himself. So यहां पर ये चीज तो आपको समझ में आ गई होगी। जैसे यहां पर मैंने आपको मी का एग्जाम्पल दिया, मी यहां पर ऑब्जेक्टिव केस में था, जब वो चेंज हुआ, ठीक है, यहां पर जब वो सब्जेक्टिव केस में आया, इसी के अकॉर्डिंग तो आया ना, जैसे ही टेल्स मी, उसने मुझे बताया। अब हमने बोला था कि यहां पर जो प्रोनाउन आएगा वो इस ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ही आएगा। क्यों आएगा इसके अकॉर्डिंग? क्यों आएगा? क्योंकि ये हमारा सेकंड पर्सन है और सेकंड पर्सन किसके अकॉर्डिंग चेंज होता है? रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। ऑब्जेक्टिव केस में क्या दिया हुआ है? मी दिया हुआ है। अब इसके अकॉर्डिंग तो हमें जब इसे सब्जेक्टिव केस में लाना है तो मी कैसे बदल गया? ये देखो यहां मी दिया हुआ था, मी का सब्जेक्टिव केस क्या है? आई। तो ये चीजें आपको याद करनी होंगी, ठीक है। जो भी चीज मैं बोल रही हूं उसको बहुत ध्यान से सुनिए, इसीलिए सारी चीजें ऑलरेडी मैंने यहां पर लिखी हुई हैं ताकि आपको दिखती रहे और आपको समझ आता रहे, ठीक है। चलिए, सो ऐसे ही सब में होगा। शी जो है वो हर, हर और हर सेल्फ में, दे, दे, देम और देमसेल्व्स में। अब बारी आती है कि जो वर्ब है या फिर हम बोलें जो टेंस है वो कैसे बदलता है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। सबसे पहली ही चीज रूल नंबर वन में जो दिया हुआ है वो क्या है?
देखो, when reporting verb, again ध्यान दीजिए, मैंने इसीलिए बोला था रिपोर्टिंग वर्ब बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो जो हमारा प्रोनाउन चेंज हो रहा था वो भी रिपोर्टिंग वर्ब के अकॉर्डिंग हो रहा था, सन रूल लग के। अब जो हमारा वर्ब और टेंस चेंज हो रहा है उसमें भी रिपोर्टिंग वर्ब का बहुत ज्यादा हाथ है। कैसे है, बहुत ध्यान से देखते हैं। देखो, अगर आपकी रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट या फ्यूचर टेंस में है, मतलब सेज या will say है, तो आपके रिपोर्टेड स्पीच के टेंस में कोई चेंज नहीं होता, आप एज it is लिख दोगे। देखो यहां पर एक एग्जाम्पल भी था, जैसे ही सेज टू मी, आपकी जो रिपोर्टिंग वर्ब है, यहां से देखो आपकी जो रिपोर्टिंग वर्ब है ही सेज टू मी में सेज टू से क्या पता चला, प्रेजेंट में है, है ना। तो जब ये यहां पर बदला तो यहां पर भी have done था, टेंस था यही, यहां पर भी have done tense है, तो टेंस जो है वो इनका सेम है, टेंस में कोई बदलाव नहीं आया। बदलाव केवल किसमें आया, इन्वर्टेड कॉमास को हमने हटाया और प्रोनाउन को चेंज किया, that's it. Clear हुआ? नेक्स्ट वाले में भी देखो, इसमें भी सेज लिखा हुआ है, तो जब सेज लिखा है या will say लिखा हो, प्रेजेंट या फ्यूचर में अगर रिपोर्टिंग वर्ब हो, तो जब आप उसको इनडायरेक्ट में बदलते हो तो इसके टेंस में कोई बदलाव नहीं आता। लेकिन यहां पर जब सेड लिखा हुआ था तो ये रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में थी, तो हमने यहां पर टेंस भी बदला, हमने यहां पर टेंस को भी चेंज किया। ये बात क्लियर हो गई हमें, ये एक बात काफी अच्छे से पता चल गई, राइट। चलिए बढ़ जाते हैं आगे। सो, यहां लिखा हुआ है कि अगर वो प्रेजेंट टेंस और फ्यूचर टेंस के अंदर है तो उसके अंदर कोई भी चेंज नहीं आएगा, right, in the verb of the tense of reported speech in the sentence. लेकिन अगर वो पास्ट में है, पहले उसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। The teacher says Ram performs on the stage. The teacher says Ram performs on the stage. Says से हमें क्या पता चला, प्रेजेंट में है, तो हम रिपोर्टेड स्पीच के टेंस में कोई भी चेंज नहीं करेंगे। हमारा सेंटेंस क्या बन जाएगा, the teacher says that, teacher कहती है कि Ram performs on the stage, same as it is रहा, केवल इन्वर्टेड कॉमास को हटाकर दैट लगा। और मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा, जब भी, अब राम क्या है, किसी का नाम है ना, तो जब किसी का नाम एज it is दिया हो तो वो वैसा का वैसा लिखा जाता है, ठीक है, उसके अंदर कोई चेंज नहीं आता। ओके, The teacher is saying, again is saying. So is saying से क्या पता चला रिपोर्टिंग वर्ब किसमें है? प्रेजेंट में है। तो हम रिपोर्टेड स्पीच के टेंस में कोई चेंज नहीं करेंगे। देखो द टीचर इज सेइंग, केवल इन्वर्टेड कॉमास को हटाकर दैट लगाया, राम राम ही रहा, परफॉर्म्स ऑन द स्टेज, हमने इन्वर्टेड कॉमास को हर जगह से हटा दिया और हमने दैट ऐड कर दिया। ये बात क्लियर हो गई? तो अगर रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट या फ्यूचर में है तो उस केस के अंदर क्या होगा? उस केस के अंदर रिपोर्टेड स्पीच के टेंस में कोई चेंज नहीं होगा। रिपोर्टेड स्पीच के टेंस में कोई चेंज नहीं होगा। क्लियर? चलिए अब बारी आती है रूल नंबर टू की। ठीक है, जब हमारा रिपोर्टिंग वर्ब जो है उसके अंदर हमने बोला, ओके रूल नंबर टू में हमने बोला कि प्रेजेंट और फ्यूचर में है तो उसके अंदर कोई चेंज नहीं होगा, लेकिन रूल नंबर टू यहां से स्टार्ट होता है, अगर वो पास्ट में है, क्या is equal to reporting verb, अगर हमारी रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में है तो फिर हमारे टेंसेस में चेंज होता है। ठीक है, तो फिर हमारे टेंसेस में चेंज होता है। कैसे? जो सिंपल प्रेजेंट है वो सिंपल पास्ट में बदलता है, जो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस है वो पास्ट कॉन्टिन्यूअस में बदलता है, जो प्रेजेंट परफेक्ट है वो पास्ट परफेक्ट में बदलता है, और जो प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस है वो पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में बदलता है। क्लियर? उसके बाद आता है हमारा past tense. So simple past हमारा पास्ट परफेक्ट में बदलता है। ये बात ध्यान रखनी है और याद भी रखनी है बेटा। ठीक है, ये टेंसेस को आपको याद रखना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि कौन सा टेंस किसमें चेंज हो रहा है। सो सिंपल पास्ट चेंज होता है पास्ट परफेक्ट में, पास्ट कॉन्टिन्यूअस चेंज होता है पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में। अब इसके अंदर आपने देखा कि पास्ट परफेक्ट और पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस नहीं लिखा हुआ, तो वो चेंज नहीं होते। <coughs> उसके बाद फ्यूचर टेंस के अंदर जो हम विल और शैल यूज करते हैं वो जो है वुड में चेंज हो जाते हैं। ठीक है, कैन जो है वो कुड में चेंज होता है एंड मे जो है वो माइट में चेंज होता है। ये बात आप लोगों को क्लियर हो गई। अब आइए देखते हैं कुछ और एग्जाम्पल्स जिससे हमें ज्यादा क्लैरिटी मिलेगी। चलिए, सो, uh, यहां पर मैंने सभी को उनके किसके अकॉर्डिंग लिखा हुआ है, फॉर्मूलाज के अकॉर्डिंग। सो ध्यान रखना, जब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होगी तो वो वर्ब की सेकंड फॉर्म में बदल जाएगी। Is M R plus verb की फर्स्ट फॉर्म में I N G, was were plus verb की फर्स्ट फॉर्म में I N G. Present continuous past में बदल गया। हैज have verb की थर्ड फॉर्म हैड में बदल गया, ठीक है, पास्ट परफेक्ट में। पास्ट सिंपल में ऑलरेडी वर्ब की सेकंड फॉर्म लगती है तो वो चेंज हो जाता है पास्ट परफेक्ट में, हैड और वर्ब की थर्ड फॉर्म लग जाती है। Past continuous was were plus I N G, perfect में, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में हैड बिन प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी। अब जो टेंस इसमें नहीं लिखे हुए उनके, उनको बदल नहीं सकते हैं हम, ठीक है, उनको चेंज नहीं कर सकते। Then future simple will और शैल जो है वो वुड में चेंज हो जाता है। एंड अगर फ्यूचर कॉन्टिन्यूस है, that is will be shall be है, तो वो वुड बी में चेंज होगा, कंडीशनल कॉन्टिन्यूस में चेंज होगा। ये बात क्लियर हो गई हमें। और बाकी के बचे हुए जो टेंसेज हैं उनको हम चेंज नहीं कर सकते। क्लियर? सो ये मैंने यहाँ पर इसीलिए लिखा है ताकि आप जब पीडीएफ से इसको रिवाइज करने की कोशिश करें तो आप अपनी कॉपीज में हर एक रूल को ऐसे ही प्रॉपरली लिखें, तभी आपको क्लैरिटी मिलेगी। ओके, चलो अब हमने जो अभी रूल्स देखे उसके अकॉर्डिंग कुछ सेंटेंसेस देखे। आइए, हमने बोला कि सिंपल प्रेजेंट सिंपल पास्ट में बदलता है। Let's see कैसे बदलता है। I always drink coffee she said. अब ये जो she said वाला पोर्शन है ये हमारा क्या है, रिपोर्टिंग स्पीच। और जो हमारा इन्वर्टेड कॉमास वाला पोर्शन है, ये वाला पूरा पोर्शन है, ये क्या है हमारा रिपोर्टेड स्पीच। ठीक है, बहुत बढ़िया। अब हम पहले ही देख लेते हैं, हमने देखा सेड लगा हुआ है, that means tense में चेंज होगा। ठीक है, उसके बाद हमने दूसरी चीज क्या देखी कि यहां पर आई है। आई क्या होता है, फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन। तो ये किसके अकॉर्डिंग बदलेगा, रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। रिपोर्टिंग वर्ब क्या है यहां पर, आरवी लिख देती हूं। रिपोर्टिंग वर्ब क्या है, सेड। इसका सब्जेक्ट क्या है, शी। तो यहां पर आई जो है वो किसके अकॉर्डिंग बदलेगा, शी के अकॉर्डिंग। आइए देखते हैं, शी आ गया, she said that, देखो शी आ गया यहां पर आया ना, ये जो आई है वो किसमें बदल गया, शी में। She said that she always drank coffee. Verb की सेकंड फॉर्म सिंपल पास्ट में चले गए, वर्ब की सेकंड फॉर्म लगा दिया, ड्रिंक ड्रैंक ड्रंक, वर्ब की सेकंड फॉर्म। चलो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस पास्ट कॉन्टिन्यूस में let's see, I am reading a book he explained. अब जो यहां पर ही एक्सप्लेन्ड है वो क्या है? रिपोर्टिंग, रिपोर्टिंग स्पीच। एक्सप्लेन्ड क्या है? रिपोर्टिंग वर्ब। पास्ट के अंदर है, बिल्कुल है। जरूरी नहीं है हमेशा सेड या से यही जियाओ, बहुत सी बार इंक्वायर्ड, एक्सक्लेम्ड, एक्सप्लेन्ड ऐसी चीजें भी आपको मिल जाएंगी, ठीक है। वो हम चेंज करते हैं तब आ जाता है। चलो, ही एक्सप्लेन्ड में भी उसने कोई बात कही ही होगी, है ना। सो ये पास्ट में है, मतलब कि टेंस में चेंज होगा। ये क्या है? हमारी रिपोर्टिंग वर्ब है, ये हमारा रिपोर्टर है, ठीक है। आई क्या है? हमारा फर्स्ट पर्सन है, प्रोनाउन। किसके अकॉर्डिंग बदलेगा? रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। सब्जेक्ट क्या है? ही, ठीक है। I am reading present continuous में है, किसमें चेंज हो जाएगा? पास्ट कॉन्टिन्यूस में। ही एक्सप्लेन्ड that, commas और इन्वर्टेड कॉमास को हटाकर हमने क्या लगाया? दैट। यहां पर आया ही, यहां पर ही क्यों आया? क्योंकि यहां पर हमारा जो रिपोर्टिंग वर्ब है वो एक्सप्लेन्ड था और इसका सब्जेक्ट ही था। तो जब वो उधर की तरफ हम चेंज कर रहे हैं तो इसी के अकॉर्डिंग चेंज कर रहे हैं, इसीलिए वहां पर ही आया, क्योंकि वो वहां पर सब्जेक्टिव केस में आया है ना। Present perfect changes to past perfect. Present perfect जो है वो पास्ट परफेक्ट में बदलता है। देखिए, she said he has finished his work, उसने कहा कि उसने उसका काम खत्म कर लिया है। अब सेड दिया हुआ है मतलब चेंज तो होगा। प्रेजेंट परफेक्ट है, किसमें चेंज होगा? पास्ट परफेक्ट में। कैसे? हैज फिनिश्ड किसमें बदल जाएगा? हैड फिनिश्ड में। ओके, यहां पर ही दिया हुआ है, ही क्या है? थर्ड पर्सन। थर्ड पर्सन है तो कोई भी चेंज नहीं होता, नो चेंज सन रूल के अकॉर्डिंग। और कॉमास और इन्वर्टेड कॉमास हटाकर हम दैट लगा देंगे, क्या बन जाएगा? She said that, she said that, that आया कि नहीं आएगा? इन्वर्टेड कॉमास हटाकर। He had finished his work, he had finished his work. Clear हो गई ये बात? चलिए, present perfect continuous changes to past perfect continuous. So I have been to Spain, he told me, he told me, told आया हुआ है, पास्ट में है तो चेंज होगा। कैसे बन जाएगा? He told me that. अब यहां पर देखो आई दिया हुआ है, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ही बदलेगा, ही के अकॉर्डिंग बदलेगा, है ना, फर्स्ट पर्सन है। He told me that he had been to Spain, और इन्वर्टेड कॉमास कुमास सब हट जाते हैं।
यहाँ तक चीजें क्लियर हो गई, टेंसेस का चेंज भी पता चल गया आप लोगों को, इन्वर्टेड कॉमा वाला चेंज पता चल गया आप लोगों को, सन रूल पता चल गया कि प्रोनाउन कैसे चेंज होता है। अब आगे आएँगे और अलग-अलग तरीके के sentences. For example imperative sentences को कैसे बदलेंगे, फॉर एग्जाम्पल इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस को चेंज करने का क्या तरीका होगा। क्लियर? सो लेट्स सी, पहले हम बाकी के टेंसेस की भी प्रैक्टिस कर लेते हैं, है ना। चलो, simple past changes to past perfect कैसे बदलेंगे? Bill arrived on Saturday he said. Said से हमें पता चला कि पास्ट में है। अब बिल जो है बिल ही रहेगा, इसमें कोई चेंज आएगा नहीं अगर किसी का नाम दिया हुआ है तो। So Bill arrived on Saturday, arrived मतलब पास्ट में है, सिंपल पास्ट। चेंज करेंगे किसमें आ जाएगा? पास्ट परफेक्ट में, पास्ट परफेक्ट में। He said that, commas inverted commas हटा दिए, that Bill had arrived on Saturday, had arrived on Saturday. Next one, past perfect changes to past perfect, मतलब पास्ट परफेक्ट के अंदर कोई बदलाव नहीं होता, पास्ट परफेक्ट पास्ट परफेक्ट में ही रहता है। For example, I had just turned out the light, he explained. So क्या बना? He explained that. अब केवल प्रोनाउन बदलेगा, कैसे? यहां पर क्या है प्रोनाउन? ही, सब्जेक्ट क्या है? ही। यहां पर क्या है? आई। अब आई क्या होता है? फर्स्ट पर्सन, तो किसके अकॉर्डिंग बदलेगा? सब्जेक्ट। सब्जेक्ट क्या है? ही, है ना। So he explained that he had just turned out the light. इसको आप सबसे पहले लिखते हैं, ठीक है। बहुत सी बार आपको, ज्यादातर आप लोगों को ये वाला जो पोर्शन है ये स्टार्टिंग में लगा हुआ दिखेगा, तो कोई उससे फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। इसमें कंफ्यूज मत हो जाना कि मैम हमारे में तो क्वेश्चन में ये ही एक्सप्लेन्ड या he said वाला पोर्शन स्टार्टिंग में दिया हुआ है, कोई बात नहीं, स्टार्टिंग में भी हो सकता है, एंड में भी हो सकता है, आपको मेन चीज समझने की जरूरत है बस, ठीक है। So same with the past continuous, uh, changes to past perfect continuous. We were living in Paris, they told me. They told me. अब वी जो है वो फर्स्ट पर्सन है। <coughs> वी क्या है बेटा जी? फर्स्ट पर्सन है। किसके अकॉर्डिंग बदलेगा? किसके अकॉर्डिंग बदलेगा? सब्जेक्ट के। दे क्या है यहां पर? इसका सब्जेक्ट है। रिपोर्टिंग वर्ब क्या है? टोल्ड है। रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट क्या है? They. See, they told me that they had been living in Paris. Past perfect continuous में। क्लियर हो गई ये बात? Simple past changes to past perfect, ये हम कर चुके हैं। क्लियर? अब future changes to present conditional. Future changes to present conditional. For example, I will be in Geneva on Monday, he said.
Right right? कैसे बदलेगा ये? I will be, will be अगर शैल बी अगर ये यूज हो रहा है, will be या शैल बी अगर यूज हो रहा है तो वो वुड बी में चेंज होगा, ठीक है, कंडीशनल में चेंज होगा वो। कैसे? He said that he would be in Geneva on Monday. आई बात समझ में? Will be shall be हो तो वो वुड बी में चेंज होगा। क्लियर हो गई ये बात? चलिए, future continuous changes to conditional continuous कैसे? She said I'll be using the car next Friday. I'll be using the car next Friday. She said that she would be using the car next Friday. केवल क्या किया? कॉमास इन्वर्टेड कॉमास को हटाकर दैट लगाया और will be को वुड बी में चेंज कर दिया। That's it. Will be को किसमें चेंज कर दिया? वुड बी में चेंज कर दिया। ये बात हमें यहाँ तक समझ में आई या नहीं आई, आप मुझे यहाँ तक क्लियर कर दीजिए। कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि यहाँ तक का पोर्शन आपका इजीली समझ में आ गया है या नहीं। चलिए, अब कुछ और वर्ड्स जो चेंज होते हैं, ठीक है, जैसे अगर दिस दिया हुआ है direct speech में तो वो दैट में बदलेगा, दीज दिया है तो वो दोज में, हियर दिया है तो वो देयर में, नाउ दिया है तो वो then में, दस दिया है तो वो सो में, हेंस दिया है तो वो देंस में। यस, टुडे that day में, टुनाइट that night में, टुमारो the next day में, यस्टरडे the previous day में, the day before yesterday two days before, the day after tomorrow in two days time. ये आपको याद करने पड़ेंगे सब। Clear? After that last week या फिर लास्ट डे, लास्ट मंथ या लास्ट ईयर, उसको आप चेंज करेंगे द प्रीवियस वीक या प्रीवियस डे या द प्रीवियस मंथ और द प्रीवियस ईयर में। आप नेक्स्ट डे, मंथ, ईयर को चेंज करेंगे द फॉलोइंग डे, मंथ या फिर ईयर में। अगो जो है वो बिफोर में चेंज होता है एंड this night या this day change होता है that night या फिर that day में। क्लियर हो गई ये बात? सो ये टेबल्स आपको अच्छे से रिवाइज मेमोराइज करनी पड़ेंगी, तभी सारी चीजें क्लियर होंगी। Okay, very nice. अब मॉडल्स जो होते हैं, अगर आपके उसमें मॉडल वर्ब्स का यूज हो रखा है, उस केस के अंदर हम सेंटेंसेस में कैसे बदलाव करते हैं, आइए जानते हैं।
Can जो है वो कुड में चेंज हो जाता है, मे जो है वो माइट में, एंड मस्ट जो है वो हैड टू में। ध्यान से देख लेना, मे माइट में, can could में और मस्ट जो है वो हैड टू में चेंज हो जाता है। For example, he said I can drive a car. He said I can drive a car. Indirect में अगर बदलना है कैसे बदलेगा? He said that, commas inverted commas हटा दिए, he could drive a car. और वर्ब की केवल फर्स्ट फॉर्म ही रहती है, क्योंकि मॉडल वर्ब्स के बाद हमेशा हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का ही यूज करते हैं। मॉडल वर्ब्स के बाद हम हमेशा क्या करते हैं, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का ही यूज करते हैं। क्लियर? तो यही चीज हमने यहां पर की। For example, may changes into might. May जो है वो माइट के अंदर चेंज हो जाता है। जैसे he said I may buy a computer. He said I may buy a computer. So कैसे बन जाएगा मे माइट में? He said that he might buy. आपने देखा कुड के बाद भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, माइट के बाद भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज हो रखा है। ठीक है। Must changes into had to. Must जो है वो किस में बदलता है? हैड टू में बदलता है। कैसे? He said I must work hard. उसने क्या कहा? I must work hard. Must किस में चेंज होगा? हैड टू में। He said that he had to work hard. Verb की फर्स्ट फॉर्म ही लग रही है लेकिन हर जगह, ये ध्यान रखना है। तो मॉडल्स में इस तरीके के चेंजेस आते हैं। अब ये तो हमने देखा कैन, मे और मस्ट के बारे में। बाकी के जो मॉडल्स हैं जिनमें कोई भी चेंज नहीं होता वो क्या होते हैं? वुड, could, might, should और ऑट टू। अगर ये वाले मॉडल वर्ब्स ऑलरेडी यूज किए हुए हैं तो इनको जब आप डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में बदलोगे तो कोई चेंज नहीं होगा। कैसे? फॉर एग्जाम्पल वुड दिया है जैसे, they said we would apply for a visa. They said, अब देखो यहां पर वुड जो है हमने क्या बोला, चेंज नहीं होगा। कैसे बनेगा? They said that they would. They क्यों आया यहां पर? यहां पर क्या दिया हुआ था? वी। वी क्या है? फर्स्ट पर्सन। रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग बदलेगा, तो यहां पर दे आया, they would apply for visa. तो वुड जो है वो वुड ही रहा। Same could, he said I could run faster. He said I could run faster. He said that he could run faster. Could जो है वो कुड ही रहा, केवल हमने प्रोनाउन और दैट को ऐड किया है, प्रोनाउन को चेंज किया है, इन्वर्टेड कॉमास को बिल्कुल हटा दिया है।
Might. John said I might meet him. John said I might meet him. भाई शायद हो सकता है मैं उससे मिलूं, तो माइट जो है वो क्या रहा, माइट ही रहा। John said that he might meet him. He क्यों आया यहां पर? फर्स्ट पर्सन दिया हुआ है आई, इसलिए। क्लियर? शुड और ऑट टू के साथ भी यही हमने किया, ये बात क्लियर हो गई। सो कैन, मे और मस्ट, कैन कुड में, मे माइट में और मस्ट हैड टू में। लेकिन अगर दिए हुए हैं modals would, could, might, should और ऑट टू, तो इनके अंदर कोई भी चेंज नहीं होता, इनके अंदर कोई भी चेंज नहीं होता। क्लियर हो गई ये बात? वेरी नाइस। आगे बढ़ जाते हैं। अब बारी आ जाती है बच्चों इंपेरेटिव सेंटेंसेस की। आप सभी बच्चे इंपेरेटिव सेंटेंसेस को बहुत अच्छे से जानते होंगे। फॉर एग्जाम्पल, किसी भी सेंटेंस में अगर कोई ऑर्डर है, कोई कमांड है, कोई रिक्वेस्ट है, उन सेंटेंसेस को हम इंपेरेटिव सेंटेंसेस बोलते हैं। और उनको चेंज करने का फॉर्मूला अलग होता है, उनको चेंज करने के रूल्स अलग होते हैं। आइए जानते हैं। तरीका वैसा ही है कि हमें इन्वर्टेड कॉमास को हटाना है, लेकिन क्या लिखना है, कैसे बदलेगा, उसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। ठीक है, आइए देखिए। So to form the indirect narration of the imperative sentences, induced the words requested, ordered, advised, forbade, asked, directed, urged or suggested. कहने का मतलब the reporting speech instead of said to. जब भी हम, मेरी बात समझना इसमें क्या लिखा हुआ है, जब भी हम किसी भी एक direct speech को indirect speech में बदलेंगे, तो जैसे अभी तक तो हमें direct speech में सेड दिया होता था या सेड टू दिया होता था, तो हम उसे टेल में बदल रहे थे या टोल्ड में बदल रहे थे या से को हम से ही रख रहे थे। यहां पर ये बदलेगा, ठीक है, क्योंकि यहां पर जो बात कही जा रही है या तो उसमें कोई ऑर्डर है, वहां तो नॉर्मल बात कही जा रही थी, लेकिन अब जो इंपेरेटिव सेंटेंसेस में बात कही जा रही है या तो उसमें कोई ऑर्डर है या कोई रिक्वेस्ट है या कोई कमांड है, है ना, ऐसी चीजें होती हैं। बस उसके अकॉर्डिंग आप बदल दो। सेट टू को हटाकर अगर सेंटेंस में रिक्वेस्ट है तो रिक्वेस्टेड डाल दो, ऑर्डर्ड है तो ऑर्डर्ड डाल दो, एडवाइस है एडवाइस डाल दो, फॉरबेड है तो फॉरबेड डाल दो। फॉरबेड मतलब किसी भी चीज को करने से मना करना, नेगेटिव सेंस में यूज होता है ये। जैसे समझते हैं सेंटेंस से, the manager said to the peon get out of my office.
अब देखो यहां पर क्या है, ऑर्डर दिया उसने, मैनेजर ने पियोन को क्या दिया, ऑर्डर कि get out of my office, मेरे ऑफिस से बाहर जाओ। तो हम क्या करेंगे, ये वाला जो सेड टू है इसको चेंज करेंगे, किसमें, हमें पता चला ये जो कॉमास के अंदर चीज थी, ये जो रिपोर्टेड स्पीच था, इससे क्या पता चला कि ये एक ऑर्डर है। तो हम इस सेड टू को उसी के भाव से बदलेंगे, जैसे the manager ordered, the manager ordered the peon. अब यहां पर कॉमास और इन्वर्टेड कॉमास को हटकर क्या लग गया, टू लग गया। लगा या नहीं लगा? Yes, to get out of his office, to get out of his office. अब that is not used to make the indirect narration of imperative sentence. That का यूज नहीं करते हम इंपेरेटिव सेंटेंसेस के, जब भी हमें इनडायरेक्ट बनाने हैं तो हम दैट नहीं लगाते इन्वर्टेड कॉमास और कॉमास को हटाकर, उसकी जगह हम टू का यूज करते हैं। जैसे हमने यहां पर किया, कॉमास और इन्वर्टेड कॉमास को हटाकर हमने टू लगाया। तो तरीका वही है, कॉमास और इन्वर्टेड कॉमास को हटाकर कुछ ना कुछ तो लगाना है, लेकिन इंपेरेटिव सेंटेंसेस में टू लगाना है। नॉर्मल जो हमारे असर्टिव सेंटेंसेस थे उसमें हम दैट लगा रहे थे। क्लियर हो गई ये बात? तो इंपेरेटिव में क्या चेंज आया? सबसे पहले सेड टू या से जो रिपोर्टिंग वर्ब है वो किसमें बदली? वो जो भी भाव दिया हुआ है, ऑर्डर है, रिक्वेस्ट है, कमांड है, उसके अकॉर्डिंग बदलेगी। और जो कॉमास और इन्वर्टेड कॉमास है वो हटकर टू लगेगा। ठीक है। She said to us, keep quiet over here. She said to us, keep quiet over here. अब यहां पर वो ऑर्डर दे रहे हैं, है ना? तो सेड टू किसमें बदल जाएगा? ऑर्डर्ड में। She ordered us, commas और इन्वर्टेड कॉमास हटकर क्या लग गया? टू। बाद का जो सेंटेंस रहता है बेटा वो एज इट इज रहता है। सी यहां पर भी हमने get out of my office, तो यहां पर इसमें कुछ बदलाव नहीं आया, केवल ये माई जो है वो हिज में बदला है ना। माई जो था यहां पर get out of my office, भाई मेरे ऑफिस से चले जाओ। तो मैनेजर ने पियोन को ऑर्डर दिया to get out of his office, कि वो उसके ऑफिस से चला जाए। दिया या नहीं दिया? जल्दी बताओ, दिया या नहीं दिया? अब आप सोचोगे मैम यहां पर हिज कैसे आया, है ना? तो क्यों आया? यहां पर दिया हुआ था माई, मतलब मेरा फर्स्ट पर्सन में आ रहा है ये, पोजेसिव में है ना, मेरा फर्स्ट पर्सन में आ रहा है ये। अब फर्स्ट पर्सन में आ रहा है ये, तो ये यहां पर सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग बदलेगा। सब्जेक्ट क्या है?
Reporting verb का सब्जेक्ट क्या है? The manager. Manager क्या है? आदमी या औरत, कुछ भी हो सकती थी, है ना। So to get out of his office या फिर to get out of her office. ठीक है, चलो। The policeman said to the driver, show me your license. A policeman said to the driver, show me your license. कि भाई तुम अपना लाइसेंस दिखाओ। The policeman ordered, said to किसमें बदल गया? Ordered में। The driver, commas inverted commas हटाकर क्या लग गया? To show him his license, कि वो उसको उसका लाइसेंस दिखाएँ। ठीक है, अब हिम और his, his तो क्या हो गया? उसका लाइसेंस, और हिम मतलब उसको, राइट right? तो ये केसेस उसके अकॉर्डिंग ही बदल रहे हैं जो स्टार्टिंग में मैंने तुम लोगों को टेबल बताई थी, और फॉर्मूला वो सन रूल ही लग रहा है। ठीक है। The magistrate said to the policeman, arrest this pickpocket. Pickpocket मतलब जेब कतरा, है ना। So the magistrate said to the policeman, arrest this pickpocket. Order दिया है अगेन, है ना। So the magistrate ordered the policeman to, commas inverted commas हटाकर हमने टू लगाया, अरेस्ट that pickpocket. This जो था वो किसमें बदल गया? दैट में। अभी मैंने आपको यहाँ पर एक टेबल थी उसके दौरान बताया था फ्रॉम here कि दिस जो है वो दैट में बदल जाता है। सो, यहाँ पर भी हमने ये छोटी छोटी डिटेल्स ही एग्जाम में हमारे मार्क्स कट कर लेती हैं। ठीक है। सो इंपैरेटिव सेंटेंसेस जिसके अंदर कोई ऑर्डर दे रखा हो उसको हम ऐसे बदलते हैं। अब अगर उसके अंदर कोई रिक्वेस्ट हो, सो अगर वर्ड्स आ रहे हैं प्लीज काइंडली टाइप के, अगर प्लीज बोला जा रहा है, काइंडली बोला जा रहा है, है ना, रिक्वेस्ट की जा रही है, so these sentences may take the word requested. ऐसे सेंटेंसेस में क्या आएगा? वर्ड रिक्वेस्टेड, और प्लीज और काइंडली जो है वो हट जाएगा। ठीक है, in the reporting speech in the place of said to. Said to की जगह हम रिक्वेस्टेड प्लेस करेंगे। कैसे? He said to us, please do not make a noise in front of my house. Please do not make a noise in front of my house. ध्यान से सुनिएगा, प्लीज लिखा हुआ है, प्लीज से हमें पता चल गया कि रिक्वेस्ट है, तो हमने सेड टू को चेंज किया, ही रिक्वेस्टेड अस। ठीक है, कॉमास इन्वर्टेड कॉमास को हमने हटाया और हमने टू लगाया, इंपेरेटिव सेंटेंस है क्योंकि प्लीज या काइंडली जो वर्ड्स ये शो करते हैं जिससे हमें पता चलता है कि वो रिक्वेस्ट है, हम उन्हें हटा देते हैं। ठीक है, क्योंकि हमने ऑलरेडी रिक्वेस्टेड वर्ड ऐड कर दिया है, right. So he requested us to not make a noise in front of his house, to not make a noise in front of his house. Clear हो गई ये बात? चलिए, ये जो do not वगैरह होता है ना, हट जाता है ये, ठीक है। चलो, He said to my father, please forgive me this time. He said to my father, अब said to किसमें बदलेगा? Requested. He requested my father to, commas inverted commas हटा दिया, please को remove कर दिया, forgive him that time. Me जो है वो him में आ गया, this जो है वो that में आ गया, राइट? क्लियर हुआ या नहीं हुआ बताइए, यहां तक समझ में आया या नहीं आया? चलो, He said to his teacher, sir, kindly excuse me now. भाई उसने अपने टीचर को बोला कि सर प्लीज अब मुझे जाने दो, है ना। He requested his teacher respectfully. हमने यहां पर he requested his teacher, क्योंकि यहां पर sir kindly लिखा है कि sir kindly, so he requested his teacher respectfully. Sir से भी तो रिस्पेक्ट शो हुई ना, तो काइंडली से तो हमें रिक्वेस्ट पता चला और सर से हमें रिस्पेक्ट पता चली। So he requested his teacher respectfully to excuse him then. Me जो है वो हिम में और नाउ जो है वो देम में चेंज हुआ। क्लियर हुआ या नहीं हुआ? ठीक है, मी दिया हुआ था, मी क्या है? फर्स्ट पर्सन के अंदर आता है। अब यहां पर फर्स्ट पर्सन के अंदर आता है तो वो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग बदलेगा। सब्जेक्ट क्या है? रिपोर्टिंग वर्ब का ही। अब यहां पर क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव केस में आना चाहिए इसीलिए ही जो है वो यहां पर हिम की तरह आया है, ठीक है। तो इनमें कंफ्यूज नहीं होना, सन रूल लगाना है हर जगह, अपने आप समझ में आ जाएंगी चीजें। क्लियर? अब एडवाइस वाले अगर इंपेरेटिव सेंटेंसेस हो तो हम क्या करें? For example, she said to her brother work hard from today. She said to her brother work hard from today. Advice है, सलाह है, कुछ भी नहीं है। सेड टू को हटकर एडवाइस लगा दो, ठीक है, कॉमास इन्वर्टेड कॉमास को हटाकर टू लगा दो, और बाकी तो प्रोनाउंस उसमें चेंज हो ही जाते हैं। और बाकी वर्ड्स जैसे she advised her brother. अब देखो एडवाइज्ड टू हर ब्रदर मत लिखना, ये सेड टू कंप्लीटली ही केवल एडवाइज्ड में चेंज हुआ है, ठीक है। So she advised her brother to work very hard from today लिखा है, टुडे इनडायरेक्ट में आने पे क्या बन जाता है? That day. Today indirect में आने पे क्या बन जाता है? That day. Clear? चलो, they said to him take a bath every very early in the morning. अब यहां पर भी एडवाइस है, सो they said to किस में बदलेगा? एडवाइज्ड में। They advised him, commas inverted commas हटकर क्या लग गया? To take a bath very early in the morning. Clear हो गई ये बात? सिंपल है। She said to her children pray 5 times a day.
So she advised her children. Said to किसमें चेंज हो गया? एडवाइज्ड में। To her children, commas inverted commas हटकर टू लग गया, pray 5 times a day, that's it. ये बात क्लियर हो गई। चलिए अब बारी आ जाती है कि अगर कोई भी डायरेक्शन बतानी है कमांड में, मतलब ये गेट बंद कर दो टाइप्स, जैसे he said to me knock at this door again, कि भाई इस दोबारा इस दरवाजे पर वापस से खटखटाओ, तो डायरेक्शन कमांड है ये। ही डायरेक्टेड मी, इसीलिए हमने सेड टू को किसमें बदला? डायरेक्टेड में, क्योंकि उसने उसको दिशा निर्देश दिया कि ये वाला काम ऐसे कर, मतलब इस वाले दरवाजे पे खटखटा, है ना। उसने उसको क्या बोला कि इस वाले दरवाजे पे खटखटा। I said to them go on doing your duty. I said to them go on doing your duty. I directed them to go on doing their duty. ठीक है, योर ड्यूटी यहां पर किसमें बदल गया? Their duty में। क्लियर हुई ये बात? क्यों बदला देयर में? योर जो है वो क्या है? Second person. Second person object के अकॉर्डिंग बदलता है। सेड टू का ऑब्जेक्ट क्या है? देम, तो मतलब दे, और दे का यहां पर देयर बन जाएगा, तुम्हारी ड्यूटी पर जाओ, राइट। चलिए, I said to the visitor go away from here. I directed the visitor to go away from here, किसमें बदल जाएगा? देयर में। सो सारे के सारे रूल्स, सारे के सारे वर्ड्स, सारे के सारे टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस आपको जानने, याद रखने काफी ज्यादा जरूरी है। Clear? Imperative sentences with urging command, urging command वाले, जैसे he said to me try your luck again, कि वापस से अपना लक ट्राई कर, तो है तो एक कमांड, लेकिन उसको अर्ज कर रहे हो आप, ठीक है, वो करना ही करना है, जरूरी नहीं है सामने वाला करे ही करे, बट आप उसको अर्ज कर रहे हो कोई एक काम करने के लिए, है ना। So he urged me to try my luck. Said to किसमें बदल गया? तो अब जैसा भी, जैसा भी इमोशन हो, जैसी भी चीजें हो इंपेरेटिव सेंटेंस में, उसकी जगह वो वाला वर्ड लगाना है, कॉमास इन्वर्टेड कॉमास को हटाकर टू लगाना है, बाकी रिपोर्टेड स्पीच के प्रोनाउन बदलने हैं और सब कुछ सेम रहेगा, ठीक है। The teacher said to us, try your best to win this match. The teacher said to us, try your best to win this match. So the teacher urged us.
To try your किसमें बदला? आई में। To try our best to win this किसमें बदला? दैट में। क्लियर? अब ये बार बार बताने की तो जरूरत नहीं है ना, सन रूल याद है अच्छे से, बहुत बढ़िया। इंपेरेटिव सेंटेंसेस टू आस्क, कुछ भी पूछने के लिए। For example, we said to them go away from this place, right? So we asked them to go away from that place. This place किसमें बदला? That place में। इन्वर्टेड कॉमास हटाकर टू लगाया एंड सेड टू किसमें बदला? आस्क्ड में। The doctor said to me, show me your tongue. The doctor asked me to show me किसमें बदला? हिम में। Your tongue my tongue में बदल गई, है ना? To show him my tongue, क्योंकि आस्क किसको किया था? मुझे ना, इसीलिए वहां पर मेरी जीभ के लिए बोलेगा ना। ठीक है, क्लियर हो गया, बहुत बढ़िया। अब नेगेटिव इंपेरेटिव सेंटेंसेस की बात हम कर लेते हैं। ये वाला पोर्शन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से सुनना। The negative imperative sentence is usually about the forbidding command. जैसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। Mother said to me never tell a lie. Forbidding command मतलब किसी काम को करने के लिए मना करना, ठीक है, किसी काम को ना करने का आदेश देना। आई बात समझ में? तो उस केस में क्या होता है, हम फॉरबेड का यूज करते हैं, ठीक है, फॉरबिडिंग कमांड है, इसीलिए हम फॉरबेड वर्ड, फॉरबेड वर्ड का मतलब क्या होता है? इसका मतलब यही होता है कि किसी काम को करने के लिए मना करना। जैसे mother said to me never tell a lie, mother ने मुझे कहा कि भाई कभी भी इस जो है झूठ नहीं बोलना चाहिए। मदर फॉरबेड मी, अब जो नेवर है ये फॉरबेड में ही अपने आप एक नेगेटिव सेंस आ जाता है, इसीलिए आप नेवर यूज नहीं करोगे, ठीक है। Forbade me to tell a lie. I said to him do not betray your friend, मना कर रहा है यहां पर किसी चीज के लिए, हट जाएगा ये। I forbade him to betray his friends. Forbade में क्योंकि अपने आप नेगेटिव सेंस आ गया तो हमें do not लगाने की जरूरत नहीं है, ठीक है, हमें do not लगाने की जरूरत नहीं है। बहुत बढ़िया। अब बारी आ जाती है इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस की, और इनको बच्चा बहुत ज्यादा ध्यान से सुनना आप लोग, ठीक है। दो तरीके के इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस होते हैं, ये आपको पता है। एक होते हैं यस और नो टाइप के, और दूसरे होते हैं हमारे डब्ल्यू एच वर्ड वाले, है ना। सबसे पहले हम यहां पर देखते हैं हमारे जो अलग-अलग टाइप्स के होते हैं इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस, लेकिन चेंज क्या होता है। सबसे पहली चीज, I said to him when do you get up.
भाई मैंने क्या कहा, I said to him when do you get up, ये तो डब्ल्यू एच वर्ड वाला हो गया। और नेक्स्ट सेंटेंस है he said to me are you going to school, ये हमारा हेल्पिंग वर्ब वाला हो गया जिसमें यस और नो में जवाब हम दे सकते हैं। जब हमने इसको बदला I said to him, तो ये बदला I asked him when he got up. अब यार ये क्या हो गया, देखो सेड टू जो है वो चेंज होगा आस्क्ड या इंक्वायर्ड ऑफ में, किसी में भी चेंज कर सकते हो आप, आस्क्ड भी लिख सकते हो, आप इंक्वायर्ड ऑफ भी लिख सकते हो, दोनों ठीक है। आस्क्ड लिख लो, ज्यादा सेफ है, ठीक है। चलो, I said to him when do you get up. अब जब डब्ल्यू एच वर्ड की बात हो रही है तो हमने I asked him के बाद डब्ल्यू एच वर्ड को एज इट इज रखा है ना, और जो हमारा टेंस था गेट अप वो गॉट अप में बदल गया। तो टेंसेस जो चेंज होंगे वो तो हमारे रूल्स के अकॉर्डिंग ही होंगे, जैसे इंपैरेटिव में तो नहीं बदल रहे थे लेकिन इंटेरोगेटिव में बदलेंगे। तो जो हमारे टेंसेस होंगे वो तो हमारे जो रूल है उसके अकॉर्डिंग बदलेंगे। केवल सेड टू जो है वो चेंज किसमें होगा, आस्क्ड में, जिससे हमें पता चल जाएगा कि कोई क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तीसरी चीज, अगर डब्ल्यू एच वर्ड है तो वो W H word as it is यहां पर आएगा, ठीक है, और अंत में फुल स्टॉप आएगा, ये याद रखना। ये जो क्वेश्चन मार्क होता है ये यहां पर हट जाता है। एक्टिव पैसिव में ऐसा नहीं होता, बच्चे कंफ्यूज हो रहे थे, ठीक है ना। He said to me are you going to school now. अब ये तो हेल्पिंग वर्ब वाला है, है ना, ये हेल्पिंग वर्ब वाला है। हम कैसे बदलेंगे, ही इंक्वायर्ड ऑफ मी या ही आस्क्ड मी, दोनों ठीक है। If I was going to school then, आपने देखा यहां पर हमने if add किया। तो जो डब्ल्यू एच वर्ड वाले होते हैं उसमें वो डब्ल्यू एच वर्ड अपने आप ही एक कंजंक्शन का काम करता है, ठीक है। लेकिन जो हेल्पिंग वर्ब वाले होते हैं उसके अंदर हमें इफ या वेदर ऐड करना पड़ता है। तो आपने देखा हम इन्वर्टेड कॉमास को हटाकर दैट लगा रहे हैं, कभी हम टू लगा रहे हैं, कभी हम इफ लगा रहे हैं, कभी हम वेदर लगा रहे हैं। सो that हम नॉर्मल एसर्टिव सेंटेंसेस में लगा रहे हैं, टू हम इंपेरेटिव सेंटेंसेस में लगा रहे हैं, और इन्वर्टेड इन्वर्टेड कॉमास को हटाकर इफ और वेदर जो है वो हम कब लगा रहे हैं, यस और नो वाले इंटेरोगेटिव सेंटेंस में, जो हेल्पिंग वर्ब से इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस स्टार्ट होते हैं, ठीक है। कुछ क्वेश्चन से ज्यादा क्लियर हो जाएंगी हमें चीजें, तो वो यही दो चीजें थी कि I said to him when do you get up, इसके अंदर तो आप व्हेन को एज इट इज रखेंगे, ठीक है। And he said to me are you going to school now, आर से हमें पता चला हम इफ या वेदर वहां पर यूज कर सकते हैं और बाकी का portion as it is change होगा, जो हमने रूल्स पढ़े हैं उनके ही अकॉर्डिंग। अब कुछ एक्सेप्शंस हैं बच्चों, और ये हमारी इस वीडियो का आखिरी पार्ट है, ठीक है। अगर आप देखेंगे हमने सारे टॉपिक्स जो हैं डायरेक्ट इनडायरेक्ट के ऑलमोस्ट कंप्लीट कर लिए हैं इस एक वीडियो से, और हम ज़्यादा से ज़्यादा सेंटेंसेस को अब अगर प्रैक्टिस करेंगे तो हमारी तैयारी कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। सो कुछ एक्सेप्शंस हैं जो आपको याद रखने हैं। पहली चीज़ क्या है, ये रूल्स हैं, आप ध्यान रखना इनका, ठीक है, कि अगर आपका रिपोर्टिंग स्पीच के अंदर कोई यूनिवर्सल ट्रूथ या हैबिचुअल फैक्ट हो, for example our teacher said the Mars is ours, ठीक है, रिपोर्टिंग स्पीच नहीं, रिपोर्टेड स्पीच में, ठीक है, रिपोर्टिंग वाली तो पहले वाले पार्ट की हो जाती है, राइट। सो जब रिपोर्टिंग स्पीच के अंदर कोई यूनिवर्सल ट्रूथ हो या फिर हैबिचुअल फैक्ट हो, then there is no change in the tense, tense में कोई चेंज नहीं होता। For example, our teacher said that the Mars is round, teacher ने क्या कहा, जो मार्स है वो राउंड है। क्लियर हुई ये बात? Next one, when the reporting speech has past historical fact then there is no change in the tense. Again, अगर कोई पास्ट हिस्टोरिकल फैक्ट है तो उसके अंदर भी कोई चेंज नहीं होता। तीसरी चीज, when the reporting speech has two actions to be happening at a time, दो एक्शंस अगर क्या हो रहे हैं, एक टाइम पर हो रहे हैं, when there is no change in the tense, तो उसके बाद भी उसमें कोई चेंज नहीं होता, ठीक है। For example, he said my sister was making lunch when I was studying. अब दो काम हो रहे हैं एक साथ, तो हम केवल क्या करेंगे, he said that his sister, कोई चेंज नहीं कर रहे हम टेंस में। तो जब दो काम एक साथ हो रहे हो तब भी टेंस में कोई चेंज नहीं होता रिपोर्टेड स्पीच के, ठीक है। अगर हमारे को पास्ट हिस्टोरिकल फैक्ट दिए हुए हो तो भी टेंस में कोई चेंज नहीं होता, और अगर यूनिवर्सल ट्रूथ या हैबिचुअल फैक्ट दिया हुआ हो तो भी कोई चेंज नहीं होता है। So I wish and I hope कि आपको यहाँ तक का पार्ट समझ में आ गया होगा। सो बेसिकली यहाँ पर जब आप, अब बेटा कंफ्यूज मत हो जाना इसमें, ये जो रिपोर्टिंग स्पीच लिखा हुआ है कि मैम ये वाला पोर्शन की बात कर रहे हो आप, ठीक है। बेसिकली बात क्या हो रही है, बात ये हो रही है कि जब direct speech के अंदर आपको यूनिवर्सल ट्रूथ या हैबिचुअल फैक्ट दिया हो तो उस केस में कोई चेंज नहीं होता। दूसरी चीज, अगर आपको पास्ट हिस्टोरिकल फैक्ट दिए हुए हैं उस चीज में कोई चेंज नहीं होता टेंस में। तीसरी चीज, two actions to be happening at a time, अगर दो एक्शंस एक ही समय पर हो रहे हैं तो उसके अंदर कोई चेंज नहीं होता। And the fourth one is, जब रिपोर्टिंग स्पीच के अंदर कोई इमेजिन्ड कंडीशन हो, कैसी कंडीशन हो, कोई भी इमेजिन्ड कंडीशन हो, तो उस केस के अंदर, जैसे He said if I were rich I would help him. एक हो गया ना, अगर मैं अमीर होती तो मैं उसकी मदद करती। तो इमेजिनेशन है यहाँ पर, क्लियर। सो इन्वर्टेड कॉमास हटाकर दैट और वैसा का वैसा बाकी का सेंटेंस। क्लियर हो गई ये बात। तो ये थे हमारे डायरेक्ट इनडायरेक्ट के आ, कुछ मेजर इंपॉर्टेंट रूल्स। तो मैं आशा करती हूँ आप लोगों को ये सेशन पसंद आया होगा, ये वीडियो पसंद आई होगी। बाय गाइस, टेक केयर, अपना ध्यान रखें और फैब इंग्लिश को ऐसे ही अपना प्यार देते रहें। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। All the best.